हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं unsafe act और अनसेफ कंडीशंस के बारे में। साथ ही हम देखने वाले हैं कि unsafe act और unsafe condition में क्या डिफरेंस होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि unsafe act यानी कि होता क्या है। तो unsafe act की डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है कि कोई भी अनसेफ एक्टिविटीज़ जो पर्सन्स के द्वारा की जाती है कि जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो सकता है या फिर एक्सीडेंट में होने वाली जो भी रिस्क है वो ज़्यादा हो सकती है, उसे unsafe act कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि unsafe act यानी कि क्या होता है। यानी कि कोई भी पर्सन किसी अनसेफ एक्टिविटी को करता है और उस एक्टिविटी के दौरान उसकी वजह से होने वाला जो भी रिजल्ट है वो हो सकता है कि उसकी वजह से एक्सीडेंट हो या फिर एक्सीडेंट में होने वाली जो भी रिस्क है वो ज़्यादा हो सकती है, उसे unsafe act कहते हैं। चलिए अब देखते हैं कि इसके एग्जाम्पल क्या है ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है फेलर टू वेयर पीपी, यानी कि जो प्रॉपर पीपी है उसको पहनने में फेल होना। फिर उसके बाद है अनसेफ ड्राइविंग, यानी कि ड्राइविंग जो है वो सही तरीके से नहीं करना। फिर उसके बाद है failure to log out tag out, यानी कि लॉग आउट टैग आउट जो सिस्टम है वो करने में फेल होना। फिर उसके बाद है बाईपास और रिमूवल ऑफ सेफ्टी डिवाइसेस, यानी कि जो भी सेफ्टी डिवाइसेस है उसको बाईपास करना या फिर रिमूव करना वो भी unsafe act है। फिर उसके बाद है यूजिंग डिफेक्टिव इक्विपमेंट, यानी कि जो भी डिफेक्टिव इक्विपमेंट है उसका इस्तेमाल करना वो भी unsafe act है। फिर उसके बाद है कि जो भी टूल्स है जिसका जिस पर्पोज के लिए इस्तेमाल करना चाहिए उसके लिए इस्तेमाल न करके किसी दूसरे काम के लिए उसका इस्तेमाल करना वो भी unsafe act है। फिर उसके बाद है कि जो भी मशीन फॉल्टी है उसको ऑपरेट करना वो भी unsafe act है। फिर उसके बाद है कि जो भी पर्सन मशीन को ऑपरेट कर रहा है लेकिन उसके पास उसकी कॉम्पिटेंसी या फिर उसके बारे में कोई भी ट्रेनिंग प्रोग्राम न हो तो वो भी unsafe act है। फिर उसके बाद है कि जो भी सेफ्टी प्रैक्टिसेस है उसके बारे में लैक ऑफ अवेयरनेस होना, जैसे कि मशीन को ऑपरेट करते समय उसका जो सेफ्टी गार्ड है उसको रिमूव करना, तो वो भी unsafe act है। और फिर उसके बाद है हॉर्स प्ले, यानी कि साइड पर की गई कोई भी मजाक मस्ती जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो सकता है। तो ये जो सारे एग्जाम्पल है ये unsafe act के एग्जाम्पल है। तो आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ गया होगा कि unsafe act यानी कि क्या होता है। चलिए बात करते हैं कि अनसेफ कंडीशंस यानी कि क्या होता है। तो सबसे पहले देखते हैं कि अनसेफ कंडीशंस की डेफिनेशन क्या है। अनसेफ कंडीशंस यानी कि कोई भी ऐसी कंडीशंस या फिर ऐसे सिचुएशंस, जैसे कि इलेक्ट्रिकल कंडीशंस हो सकती है या फिर वैसी सिचुएशन हो सकती है, बायोलॉजिकल कंडीशंस हो सकती है, फिजिकल कंडीशंस हो सकती है, मैकेनिकल कंडीशंस हो सकती है या फिर इन्वायरमेंटल कंडीशन या फिर सिचुएशन हो सकती है। तो ऐसे कोई भी कंडीशंस हो या फिर सिचुएशंस हो कि जिसकी वजह से एक्सीडेंट में होने वाली जो भी रिस्क है वो बढ़ सकती है, उसे unsafe condition कहते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि unsafe conditions यानी कि क्या होता है। यानी कि ऐसी कोई भी कंडीशंस हो सकती है या फिर सिचुएशंस हो सकती है कि जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो सकता है या फिर एक्सीडेंट में होने वाली जो भी रिस्क है वो ज़्यादा हो सकती है, उसे unsafe conditions कहते हैं। चलिए और एक उसकी डेफिनेशन को समझते हैं। वर्क प्लेस में जब भी आप काम कर रहे हो तो उस वर्क प्लेस में जो भी कंडीशंस है कि जिसकी वजह से प्रॉपर्टी डैमेज या फिर इंजुरी हो सकती है तो उसको unsafe conditions कहते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है डैमेज इलेक्ट्रिकल वायर्स, यानी कि जो भी इलेक्ट्रिकल वायर है वो अगर डैमेज कंडीशंस में है तो उसको unsafe condition कहते हैं। फिर उसके बाद है फॉल्टी मशीन और equipment without proper protective guard, यानी कि कोई भी फॉल्टी मशीन हो या फिर इक्विपमेंट हो और उसके ऊपर कोई भी प्रॉपर प्रोटेक्टिव गार्ड नहीं है तो वो भी unsafe condition है। फिर उसके बाद है ऑयल और जो केमिकल्स है वो स्पिलेज होना, तो वो भी unsafe condition है। फिर उसके बाद है कि जो भी सरफेस है वो अगर मान लीजिए कि स्लिपरी है या फिर अनस्टेडी है तो वो भी unsafe condition है। फिर उसके बाद है कि लाइट्स की कमी होना या फिर वो सही तरीके से न होना या फिर बहुत ज़्यादा लाइट होना, तो वो भी unsafe condition है। फिर उसके बाद है कि जहाँ पर भी आप काम कर रहे हो वहाँ पर फायर और एक्सप्लोजन के अगर हजार्ड मौजूद है तो वो भी unsafe conditions में आते हैं। फिर उसके बाद है पुअर हाउसकीपिंग, वो भी एक unsafe condition है। फिर उसके बाद है एक्सेसिव नॉइज़, यानी कि बहुत ज़्यादा नॉइज़ होना, वो भी unsafe condition है। फिर उसके बाद है पुअर वेंटिलेशन, यानी कि वहाँ पर वेंटिलेशन जो है वो प्रॉपर नहीं होना या फिर उसमें कमी होना, तो वो भी unsafe condition है। तो ये जो सारे एग्जाम्पल है ये unsafe conditions के एग्जाम्पल है। तो ये सारे एग्जाम्पल देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि unsafe conditions यानी कि होता क्या है और किस कंडीशंस को या फिर सिचुएशंस को हम unsafe condition कह सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि unsafe act और unsafe condition में क्या डिफरेंस है। तो unsafe act की डेफिनेशन कुछ इस प्रकार है कि कोई भी अनसेफ एक्टिविटीज़ जो पर्सन्स के द्वारा की जाती है कि जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो सकता है या फिर एक्सीडेंट में होने वाली जो भी रिस्क है वो ज़्यादा हो सकती है, उसे unsafe act कहते हैं। वर्क प्लेस में जब भी आप काम कर रहे हो तो उस वर्क प्लेस में जो भी कंडीशंस है कि जिसकी वजह से प्रॉपर्टी डैमेज या फिर इंजुरी हो सकती है तो उसको unsafe conditions कहते हैं।
आपको एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि जितने भी एक्सीडेंट होते हैं उनमें से 88% जो एक्सीडेंट है वो unsafe act की वजह से होते हैं और 10% जो एक्सीडेंट है वो unsafe condition की वजह से होते हैं और बचे हुए 2% जो एक्सीडेंट और इंसिडेंट है वो अर्थक्वेक हो या फिर फ्लड्स हो या फिर सुनामी हो उसकी वजह से होते हैं। इसका मतलब ये है कि 2% जो एक्सीडेंट है वो हमारे हाथ में नहीं है, वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, उसको हम बचा नहीं सकते। लेकिन बचे हुए जो 98% है, जिनमें से 88% जो unsafe act है और 10% जो unsafe condition है, जिसकी वजह से ये जो एक्सीडेंट होते हैं उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। इसलिए हमें सबसे ज़्यादा जो फोकस है वो unsafe act के ऊपर देना है और फिर उसके बाद unsafe condition के ऊपर देना है। आपके सामने ये जो इमेज दिखाई दे रही है इससे आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि unsafe act और unsafe condition में क्या डिफरेंस है। तो सबसे पहली जो इमेज है उसमें फोर्कलिफ्ट है और उस फोर्कलिफ्ट का जो फोर्क है उसके ऊपर कुछ मटेरियल रखा हुआ है, यानी कि उसके ऊपर कुछ लोड है और उसका जो फोर्क है वो डायरेक्ट टॉप पर है और उसके नीचे में एक आदमी खड़ा है, यानी कि उस आदमी के द्वारा की गई वो अनसेफ एक्टिविटी है कि जिसकी वजह से उसका एक्सीडेंट हो सकता है, यानी कि उसको हम unsafe act कहेंगे। अब आपके सामने में ये जो सेकंड इमेज है इसमें भी सेम फोर्कलिफ्ट है और उस फोर्कलिफ्ट के जो फोर्क है उसके ऊपर कुछ मटेरियल रखा हुआ है, कुछ वेट रखा हुआ है, लेकिन इस कंडीशंस में वहाँ पर कोई भी पर्सन मौजूद नहीं है। तो इस कंडीशंस को, इस सिचुएशंस को हम unsafe conditions कहेंगे, क्योंकि इसके पहले हमने डेफिनेशन में भी देखा है कि ऐसी कंडीशंस है, ऐसी सिचुएशंस है कि जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो सकता है या फिर एक्सीडेंट में होने वाली जो भी रिस्क है वो ज़्यादा हो सकती है, उस कंडीशन को unsafe condition कहते हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हमने जाना कि unsafe act क्या होता है, unsafe conditions क्या होता है और इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।